हेलो डियर फ्रेंड्स, मैं हूं आपकी दोस्त और स्वागत है आपका बेस्ट केयर ऑफ़ वुमेंस में। फ्रेंड्स, बहुत सारे लोगों के मन में सवाल होता है कि अगर Firsttimesex करते हैं तो क्या bleeding hona ज़रूरी है, अगर bleeding नहीं होती है तो क्या ये bleeding सभी लड़कियों को होती है जो Firsttimesex करते हैं? ये क्वेश्चन एक तरह से वर्जिनिटी से जुड़ा हुआ है, जो कि आज के समय में लड़कियों के साथ बहुत बड़ा टॉपिक है, जिनका फर्स्ट टाइम सेक्स होता है या फिर जो first time after marriage sex करते हैं, तो उनके मन में ये बहुत ज़्यादा सवाल होता है कि हमारी bleeding होगी या नहीं First टाइम हम सेक्स करेंगे। काफ़ी सारे मेल पार्टनर्स में जब होता है कि जब उनके आप फीमेल पार्टनर में bleeding नहीं होती है तो उनको डाउट हो जाता है कि bleeding क्यों नहीं हुई है। उनको इस बात का शक होने लगता है कि कहीं हमारी जो पार्टनर है वो पहले से तो कहीं सेक्स नहीं कर चुकी है, उनकी वर्जिनिटी खो तो नहीं चुकी है। काफ़ी सारे ऐसे रिलेशन मैंने देखे हैं जहाँ पर ये शक वाली चीज़ें होती हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बातें बताने वाली हूँ कि क्या फर्स्ट टाइम bleeding hona ज़रूरी है, अगर bleeding नहीं होती तो क्या इसका मतलब क्या आपकी वर्जिनिटी खो चुकी है। Bleeding ना होने के कई और भी रीज़न्स होते हैं, वो मैं आपको बताऊंगी। साथ ही मैं आपके साथ अपना भी पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करूंगी। और अगर किसी के साथ किसी के रिलेशन में इस टाइप की चीज़ है कि उनके पार्टनर को, उनके मेल पार्टनर को शक है कि फीमेल पार्टनर में bleeding नहीं हुई Firsttimesex के दौरान, तो इसका मतलब वो वर्जिन नहीं है, वो वर्जिनिटी खो चुकी है अपनी ऑलरेडी। तो आप ये वीडियो उनके साथ ज़रूर शेयर करिएगा ताकि उनको समझ में आ सके कि जो एक्चुअल में वो सोच रहे हैं वैसा नहीं है। वर्जिनिटी से रिलेटेड नहीं होती है bleeding. Bleeding ना होने के और भी जो कारण है वो मैं इस वीडियो में सारे बताने वाली हूँ। वीडियो पसंद आए, हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ लाइक कर ज़रूर करिएगा और बेस्ट केयर ऑफ़ वुमेंस पे फर्स्ट टाइम व्यू कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस करिएगा। जो जिसको लोग वर्जिनिटी कहते हैं, एक्चुअल में वो होता क्या है, वो एक हाइमन होती है, झिल्ली सी होती है महिला के वजाइना के अंदर। उसमें बहुत पतली सी वो झिल्ली होती है। वो झिल्ली जब फटती है तो bleeding होती है। ये झिल्ली इतनी महीन होती है कि ये लाइफ में किसी भी स्टेज पे फट सकती है, सेक्स से पहले भी फट सकती है। अक्सर लोगों की Sex ke dauran फटती है, लेकिन आजकल लड़कियां इतनी ज़्यादा एक्टिव होती हैं, वो इतनी ज़्यादा कामकाजी होती हैं, भाग दौड़ भरी लाइफ है कि ये झिल्ली कब फट जाती है लड़कियों को पता भी नहीं चलता। अगर वो लड़कियां जो बहुत ज़्यादा एरोबिक्स करती हैं, जिम करती हैं, स्विमिंग करती हैं, योगा करती हैं, या जो बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं, एथलीट हैं, तो इन लड़कियों की जो हाइमन होती है, जो कि झिल्ली होती है पतली सी, वो अक्सर फट जाती है और उन्हें खुद भी नहीं पता होता ये बात।
तो अक्सर ये होता है कि जब वो उनकी मैरिज हो जाती है तो शादी के बाद जब फ़र्स्ट टाइम वो सेक्स करते हैं और उस दौरान bleeding नहीं होती है तो ये इस बात का मतलब ये नहीं होता कि ये उनकी वर्जिनिटी खो चुकी है या ऑलरेडी वो पहले सेक्स कर चुकी हैं इसलिए उनकी bleeding नहीं हो रही। ये झिल्ली इतनी महीन होती है कि ये कभी भी लाइफ में बहुत ज़्यादा हेक्टिक वर्क करने से, बहुत ज़्यादा भाग दौड़ करने से भी फट सकती है। तो इसलिए इसको कभी भी इस चीज़ से जोड़ करके नहीं देखना चाहिए कि वो इंसान, वो महिला पार्टनर, वो अपनी वर्जिनिटी खो चुकी है इसलिए झिल्ली नहीं फटी। मैं आपके साथ एक अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँगी कि मेरी भी जब मेरी शादी हुई, मेरी शादी के बाद जब मैंने फ़र्स्ट टाइम मैं इंटीमेट हुई तो मेरी भी कोई bleeding नहीं हुई थी। Firsttimesex ke dauran मेरी भी कोई bleeding नहीं हुई थी, क्योंकि मैं हमेशा से बचपन से बहुत ज़्यादा योगा करती थी। मैं अपने स्कूल कॉलेज के टाइम पे kho kho, kabaddi, badminton, high jump, इस टाइप की चीज़ों में मैं बहुत ज़्यादा पार्टिसिपेट हमेशा से करती थी। मुझे खुद नहीं पता था कि कब मेरी हाइमेन, जो एक मामूली सी पतली सी झिल्ली होती है, वो कब फट गई, इस बारे में मुझे भी कोई जानकारी कभी नहीं हुई। लेकिन इसका मतलब ये नहीं था कि मैं अपनी वर्जिनिटी खो चुकी थी शादी से पहले, मैं ऑलरेडी जो मैं शादी की बात कर रही थी वो मैं पहले से कर चुकी थी इसलिए मैं वर्जिन नहीं रह गई थी, ऐसा कभी भी कुछ भी नहीं था। मैं मैं हमेशा से बहुत ज़्यादा फिज़िकली एक्टिव रही, मैं बहुत ज़्यादा खेल कूद में मैंने हमेशा पार्टिसिपेट किया, बहुत ज़्यादा योगा, एरोबिक्स करना, ये सब मेरे बहुत ज़्यादा शौक़ रहे थे। इसलिए मेरी आफ्टर मैरिज फ़र्स्ट टाइम जब मैं इंटीमेट हुई तो मेरी कोई bleeding नहीं हुई। तो इसलिए कभी भी इस चीज़ को इस जोड़ कर नहीं देखना चाहिए कि अगर किसी महिला की Firsttimesex ke dauran bleeding नहीं होती है तो उनकी हाइमेन की झिल्ली पहले फट चुकी है, वो पहले से इंटीमेट हो चुकी हैं किसी के बाद। झिल्ली फटने के बहुत सारे रीज़न्स होते हैं, इसलिए ऐसा कभी भी नहीं सोचना चाहिए। मैंने ऐसे बहुत सारे लोगों को सुना है कि उनके मेल पार्टनर को शक होता है कि वो महिला ऑलरेडी किसी के साथ पहले इंटीमेट हो चुकी हैं इसलिए से उनकी झिल्ली नहीं फटी। अगर आपकी लाइफ में भी ऐसा कुछ है, आपके भी पार्टनर को इस तरह के किसी तरफ का तरह का डाउट है, तो आप ये वीडियो उनके साथ ज़रूर शेयर करिए और इसमें कोई भी टेंशन लेने वाली बात नहीं होती है। अगर आप, अगर आपकी वजाइना लूज़ हो चुकी है, अगर आप बहुत ज़्यादा हैवी वर्कलोड ले चुके हैं, बहुत ज़्यादा आप जिम में एक्सरसाइज करते हैं, तो आपकी वो झिल्ली फिर से रिपेयर हो सकती है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा। मिलेंगे हमारे नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए bye bye, see you soon, stay happy.